अगर कुछ त्रीक को फॉलो करके अगर हमारा काम घर में हो जाए तो हमें बाहर जाकर पैसे खर्च करने की क्या जूरत है तो आज की वीडियो बहुत इंपोर्टेंट है वीडियो को एंड तक देखिएगा तभी आपको पता चलेगा तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते ह हैं और देख लेते हैं अगली टिफ समारि को ले करके यह जब हम बादाम जो है की इस्टोर करकी यानि रग देते हैं तो ए बादम पहुत ही जली जो है की खराब होंने लगते हैं और अंदर से उफर से तो देखने में बिलकुल एचीघे लेकिन अंदर से एकदम खाली पन हो जाते हैं तो मेरे पास एक छोड़ी सी टीप से अगर आप उसका जो है कि इस्तिमाल कर रहे हैं तो आपके वदाम काफे लंबे दिन तक एकदम सुरचित रहेंगे तो आपको क्या करना है यहां घी ले लेना है यह थोड़ा सर्दियों के वज़े से हमारे घी थोड़ा सज्यम गया है बहुँ जादा घी का इस्तमाल आपको नहीं करना है बस और इसे हम हाथों से इस तरह से तो बस आपको क्या करना है अच्छे से जो एक घी बदाम पे अच् तो अब आपको क्या करना है इस तरह से कोई भी केंटेर्न ले लेगे और इसमेन यो है कि इस्टोर करके आप देंगे इस तरह से आप रखेंगी तो काफी लंबे दिन तक आपका आपका जो है कि बादां बिलखुल सेफ रहेगा और बिल्कुल सडन नहीं लगेगे इसमें और आप जब भी आपको इस्तमान करना हो आप कर सकते हैं तो आई होग यह भी टिप्स आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक चरू देजिएगा अगली टिप्स हमारे जो है कि इस कैसरोल के डब्बे को ले करके हैं अकसर क्या होत है जो नीची वाली रोती है वो बिल्कुल खाने लायक नहीं होती है तो मेरे पास एक टिप्स है में आपके साथ सेड करना चाहूंगी अगर आप उस्तिप्स का इस्तमाल करेंगी तो आपको रोतियां जो है नीचे से गीली भी नहीं होंगी और यह आपका ठैसरो जो भाब इसंतमाल करते हैं तो आपको क्या करना है इस तरह से आपको बदर पेपर ले लेуск talk to the group आता है या तो उससे ही लेए ईसके बाद इसमें आप रोटिय अप fundament करते हैं कि आपको या जो नीची इरोटी ते पाने शोड़ती है विभी नहीं तो आप्को Tution ved siis इसे जरूर फोलो कीजिएगा आप लोगों को बहुत पसंद आनी वाली है क्योंकि हर लेडिस की यह समस्या है तो आई हो बेवी टिप्स आपको अच्छी लगी हो तो जो है कि एक लाइज जरूर देजिएगा अगली टिप्स हमारी इस तरह के जोली को लेकर के अक्सर क्या होता है जब हम इसे यूज करते हैं तो यूज करते करते हैं काफी गंदे हो जाते हैं जब यह गंदे हो जाते हैं तो दिखने में अच्छी नहीं लगते हैं तो हम अक्सर क्या करते हैं सुनार के पास जाते हैं क् पैसा खर्च करने का आप घर में ही कुछ तिक अपना करके आप इसे क्रेन कर सकते हैं आपको क्या करना है एक पेन ले लेना है या कड़ाई लेजे या कोई भी गहरा परतन ले देजे तो इस तरह से उसमें हम पानी डाल देंगे और गैस को हमने जला दिया है और यहां हमने जो है के सिम्पू ले ले लिया है आप आप जिर्श इंक राश्च का हिस्तिमाल कर सकते हैं तो अब इसके अंदर हम इस एक पैकट को हम पूरे इसके अंदर डाल देंगे तो बस इसको हम चलाते भी मिक्स कर देंगे इस तरह से और यहां में ले रहे हूं आदा चमच सोडा यानि यह पेकिंग सोडा है इन सब को डाल करके हम मिक्स कर देंगे और इसके बाद हम इसमें अपनी जो है यूलिरी को डाल देंगे तो जो भी आपके पार जोलिरी हो जो साप करना हो तो इस तरह से इसके अंदर आपको डाल देना है तो थोड़ा सा थोड़ी देर तक इसमें उबलने देना है तो अब क्या करना है अब हमें जो है गैस को बंग कर देना है और गैस बंग करने के बाद इसे पाने के अंदर से निकाल लेना है अब इस तरह से आपको एक ब्रस ले लेना है जो ब्रस आप यूज नहीं करती हूं उसी ब्रस का आप इस्तमाल कीजिएगा और इस तरह से इस पे आपको थोड़ा सा ब्रस चला देना है और देखी आपको जो है कि दिखते ही फरक नजर आ रहा होगा कि यह पहले कि अप आई कर सकती हैं तो मैं इसे साफ करके आपको दिखा रही हूं कि आपको देख रहा हूं कि इतना क्लीन हो गया है और आयल देखिए पिछया देखिए सब बहुत ही साफ हो गया है और आपको दिखाएंगे आपको कि इस पूराना तरीका है यहां और पौराना है लेकिन भुषी परफेक्ट है तो बस इस तरह से हम साथ प्वैले पौछ लेते हैं यहां हमने ले लिया है सिंदूर तो जी हां यह सिंदूर है सिंदूर से ही हम पॉलिस करने वाले हैं यहां पे और पॉलिस करने से पहले आपको क्या करना है जो जूलिरी आपने रखी हुई उसे अच्छे से जो है कि सुखा लेना है सुखाने के बाद ही इस जो है पॉलिस करन और जैसे जैसे आप रभ करोगे, देखोगे कि बहुत इची इसमें चमकाने लगेगें और इस तरह से हमें इस पे लगाना है जैसे पाτοन करते हैं बिल्क axi तरह से हमें हातों से इसतरह से करना है आपको दीख रहा होगा कि यह बहुत ही अच्छी तरीके से और भी चमकने लगेगा और मैं इस पे भी इसी तरह लगा लेती हूँ यह चूड़ियां है इन पे भी हमें लगाना है यह देखे इसके लगाते ही इसमें इतनी अच्छी लाइट आ जाती है जैसे हमको जैसे लगता है कि हमने इसे पालिस करा के लाया हुआ है इस तरह से इन देखें मैंने सब पे भी अच्छी से जımेट लगा ली है आप देख रहे हुएयग है पहले कैं बैचह पे ठीट लाइन प्ड़िया शकी लाइक है जैसे लग रहा है गर पे ही इस त्रीक से आप जो है अपनी जूली को एकदम चमका सकते हैं जैसे लगेगा कि आपने जो है कि सोनार को दिया हुआ था पॉलिस करने के लिए यही है कि यह काम आपको जूली सूखनी के बाद करना है नहीं तो गीला रहेगा न तो थोड़ा सा लाल लाल देखेग लेकिन गुराने से टीख है लेकिन बहुत भी आए तो इससे आप फोलो करके देखिए गा और मुझे कमेंट करके बताईएगा कि आपको कैसा लगा और यह देखिए यह मेरी पायल है यह मेरी पायल और विच्छिया है इस पर युकि आपको सिंधु लगाने की जूरूत न आज बीडियो अच्छी लगी हो दो एक जरूर दीजेगा और ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा कीजिएगा कि और लोगों को निवे यानि पहली बार हैं तो सस्क्राइब किये बीना मज जाएगा तो ऐसे एसे ट्रिक के साथ हाजीर होते हैं तब तक के लिए बाई बाई